Tag News Official में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आज हम बुरहानी कॉलेज में आए हैं, हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर तालिब सर, जो बुरहानी कॉलेज के डीन है। सर, आपका हमारी न्यूज़ में स्वागत है। सर, जैसे कि हम बहुत दिनों से देख रहे थे, बुरहानी कॉलेज के गेट पे Maulana Azad national Urdu university का बैनर लगा था, तो हमें बहुत लोगों ने पूछा, हम भी पूछना चाहते थे कि इस बैनर बुरहानी कॉलेज में जो उर्दू का है, जो उर्दू लैंग्वेज का जो लिखा है, ये वर्ड मुझे खटकने लगा कि मैं पूछता हूँ कि ये सर है क्या, इसकी हकीकत ये जो यूनिवर्सिटी है सर, आप क्या बाहर कोर्सेस वगैरह साइंस के, उर्दू के लिखे हुए थे, तो सर आप हमारे ऑडियंस को बताना चाहेंगे इसकी डिटेल्स क्या है?
जी बिल्कुल बिल्कुल अल्तमश भाई, Maulana Azad national Urdu university का जो बैनर आप बुरहानी कॉलेज के गेट पर देखें, इसमें ये आपको बताना चाहूँगा कि Burhani college Maulana Azad national Urdu university का एक लर्नर सेंटर बन चुका है। ये साल से हम मौलाना आज़ाद कॉलेज के साथ ताल्लुकात बनाते हुए उनके कोलैबोरेशन के साथ हम बहुत सारे अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट कोर्स, यूजी और पीजी कोर्सेस मौलाना आज़ाद बैनर के तहत हम दे रहे हैं। इसमें बीए है, बीकॉम है, एमए है, आपने बात किया उर्दू का, एमए उर्दू है, एमए अरबिक है, एमए इस्लामिक स्टडी है और काफ़ी सारे सर्टिफिकेट कोर्सेज, डिप्लोमा कोर्सेज भी इसके तहत जो यूनिवर्सिटी, मानो यूनिवर्सिटी ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। बुरहानी कॉलेज आज भी यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई के साथ में जुड़ा है, जो हमारी स्टेट यूनिवर्सिटी है पिछले बावन सालों से, और इसी के साथ में हमने मानू को भी जोड़ दिया है, मौलाना आज़ाद नेशनल यूनिवर्सिटी को।
तो हमारा दूसरा सवाल सर आपसे ये है जो कि कोर्सेज़ की एलिजिबिलिटी क्या-क्या है, क्या होना चाहिए इस कोर्स के लिए?
जी, आ, इसमें कोर्सेज़ की जो एलिजिबिलिटी है वो यूनिवर्सिटी के नॉर्म के हिसाब से है, और इसमें यूनिवर्सिटी ये कहती है कि उर्दू टेंथ, ट्वेल्थ या ग्रेजुएशन में आपने पढ़ा होना चाहिए as per the norm given by the university, Maulana Azad university.
और जो तीसरा जो सवाल है सर, जो कि उर्दू कोर्सेज़ के लिए जो कि एडमिशन जो लेंगे, इसमें कौन-कौन ले सकता है और इसके फ़ायदे क्या होंगे जो वो ये कोर्स लेंगे?
जी, इसमें जो 18 प्लस जो एज क्राइटेरिया है, क्राइटेरिया के हिसाब से वो बैठेंगे कौन से कोर्स में एडमिशन लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर डिग्री कोर्सेस है, ग्रेजुएशन है तो ट्वेल्थ के बाद ही आएगा, ट्वेल्थ के बाद वो एलिजिबिलिटी में बैठेगा, डिग्री में आएगा, पोस्ट ग्रेजुएशन में आएगा, और इसके फ़ायदे हर एक को है। सबसे बड़ा फ़ायदा मैं आपको बता दूँ इसमें कि मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी के साथ में तो ताल्लुकात हमारा जो कोलैबोरेशन हुआ है वो इसलिए कि ये यूनिवर्सिटी डिस्टेंस लर्निंग को सपोर्ट करती है।
यहाँ पर जो हमारे पास में हमारे माइनॉरिटी वाले हैं, जो लोग जॉब करते हैं, जो काम करते हैं, जो काम करते हुए पढ़ना चाहते हैं, उनको सपोर्ट करता है बुरहानी कॉलेज मौलाना आज़ाद के तहत।
तो ये कोर्सेज सर कितने साल का है, क्या है, आप बताएंगे?
यूनिवर्सिटी का जो नॉर्म है वो हिसाब से डिग्री कॉलेज, अगर आप ग्रेजुएशन की बात करते हैं, जैसे बीए है वो बीए तीन साल का ही रहेगा, बीकॉम भी तीन साल का रहेगा, बीएससी तीन साल का रहेगा, एमए एमकॉम आप करोगे वो दो दो साल के रहेंगे। सर्टिफिकेट कोर्स कुछ छः महीने के हैं, कुछ एक साल के हैं।
जो स्कूल वगैरह ही नहीं पढ़े तो उनके लिए है सर ये अवेलेबल?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। यूनिवर्सिटी का जो एलिजिबिलिटी बोलता है, यूनिवर्सिटी की एलिजिबिलिटी में ऐसा कुछ लिखा नहीं है, तो उनकी एलिजिबिलिटी में बैठेगा तो ही वो कोर्स कर पाएगा।
और मत जैसे हमें लेना है, अगर हमें उर्दू नहीं आती है तो ये एडमिशन हम कैसा ले सकते हैं सर फिर?
जी, आ, इसमें जैसा कि हम शुरुआत से बात कर रहे हैं कि भाई ये उर्दू यूनिवर्सिटी है, लिंग्विस्टिक यूनिवर्सिटी है और क्राइटेरिया में इनके पास उर्दू होना ज़रूरी है। लेकिन यूनिवर्सिटी ने आपको और थोड़ी सी आज़ादी दी है कि भाई अगर आप उर्दू नहीं जानते तो एक छोटा सा छः महीने का आप सर्टिफिकेट कोर्स कर लें, जिसकी नॉमिनल फ़ीस है। वो कोर्स करने के बाद में आप Maulana Azad national Urdu university के कोई भी कोर्स के लिए आप एलिजिबल हो जाते हैं।
तो जो उस कोर्स के बाद हमें फ़ायदा क्या होगा सर, जो सिक्स मंथ वाला आप बोले?
सिक्स मंथ का कोर्स, सर्टिफिकेट कोर्स करने के बाद में आप एलिजिबिलिटी में आ जाते हैं कि भाई आप अब उर्दू जानते हैं तो आप एडमिशन ले सकते हैं।
हमारा एक आखिरी सवाल है सर आपसे, जैसे कि बहुत से लोगों को इस कन्फ्यूज़न होता है कि ये डुअल डिग्री क्या है, जो दो डिग्री है, जो आप बताएंगे इसके डिटेल्स में थोड़ा आप?
जी जी बिल्कुल बेशक। आ, कुछ दिन पहले यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यूजीसी ने एक नोटिफिकेशन दिया कि अब जैसा पहले हुआ करता था कि भाई आप एक बार में दो सर्टिफिकेट या दो डिग्री आप नहीं ले सकते, नौकरी में बहुत से लोगों को प्रमोशन में तकलीफ़ हुआ करती थी। उसको हटाते हुए गवर्नमेंट ने यह फैसला किया कि आप आज एक साथ दो डिग्री में आप एलिजिबल अगर हैं तो आप एडमिशन ले सकते हैं। मान लीजिए आप एमए उर्दू में आप एडमिशन लिया है और आपको साथ ही साथ एमए अरबिक भी करना है, एमए इस्लामिक स्टडी या दूसरा कोई और कोर्स आपको करना है डिग्री वाला, तो वो दोनों आप एक साथ कर सकते हैं। मतलब कि दो साल के अंदर दो डिग्री आपको मिल जाएगी। दो अलग अलग यूनिवर्सिटी से भी आप कर सकते हो और एक यूनिवर्सिटी से भी आप कर सकते हो एक ही साथ।
एक ही साथ। और जैसा कि हम ये उर्दू यूनिवर्सिटी की बात तो हो गई सर, अब हम आते हैं आपकी बुरहानी कॉलेज, जो कि साउथ मुंबई में बहुत ही नामचीन कॉलेज है हर चीज़ों के लिए, डिसिप्लिन, एजुकेशन के लिए, स्टाफ के लिए। तो सर जैसे कि हम देखें कि कुछ सालों में बहुत ही चेंजेस इस कॉलेज में आए हैं, तो आप बताना चाहेंगे कि क्या क्या चेंजेस आप पहले से इधर लेके आए और आगे क्या इम्प्रूव करने वाले हैं?
जी बिल्कुल बेशक, आप लोग देख सकते हैं, सारे लोग जानते भी हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर काफ़ी सारा डेवलपमेंट बुरहानी कॉलेज ने किया। उसके साथ साथ कुछ नए कोर्सेज भी हमने लाने की कोशिश की है। आप सब जानते हैं, सब लोग जानते हैं कि पिछले बावन सालों से बुरहानी कॉलेज में सिर्फ हमारे पास आर्ट्स और कॉमर्स ही हुआ करता था। इस साल 2022 से ये हमारा तिरपनवा साल है कॉलेज का। इस साल हमने साइंस मतलब हम लोग बीएससी साइंस भी इस साल से ऑफ़र कर रहे हैं। यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई से हमारे को परमिशन मिली है और इस साल से हम लोग बीएससी कंप्यूटर साइंस का कोर्स शुरू कर रहे हैं और आने वाले सालों में इंशाल्लाह और डेवलप करेंगे तो बायोलॉजी वाले जितने भी हमारे पास में डिग्री कोर्सेज होंगे उसको भी हम शुरू करेंगे।
तो सर हमारे व्यूवर्स को इस टॉपिक को लेके जो हमसे हमने आपसे बात की सर, तो हमारे व्यूवर्स को कुछ मैसेज देना चाहेंगे जो?
मैसेज तो यही रहेगा कि एजुकेशन ही हमारे पास में एक ऐसा हथियार है, नॉलेज ऐसा हथियार है जहाँ पर हम ज़िंदगी को अच्छी तरह से जी सकते हैं, जीत सकते हैं और उसके ऊपर अमल कर सकते हैं। आखिरी बात मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि अगर आपके पास में मालूमात, एजुकेशन, डिग्री अगर आपके पास है, वो डिग्री कहीं ना कहीं आपके अंदर डेवलपमेंट लाएगा, ख़ुद मुख्तारी आप पर आएगी और जो डेवलपमेंट आपके अंदर आया वो कहीं ना कहीं हमारे मुल्क में भी दिखाई देगा।
हमारे चैनल से आपका बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। हमारे चैनल में ऐसी बने रहिए, हम भी आगे ऐसे इन्फॉर्मेटिव न्यूज़ आपसे आपके दरमियान लाते रहेंगे। हमारा चैनल ऐसी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। Altamash Shaikh, Tag News Official.